हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग उमीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो जैसे रूज के जैसे में प्लॉक में दिखाती हूँ तो देखिए ये चादर जो मैं बिचा रही हूँ ये मेरी ममी दी है ये पियर कॉटेट का है तो इसे एक बर देख करना मधु मक्ही आ इसमें मधु मक्ही आ गया और येल में ये आया था तो फिर उसे मैं फिर उसे भगा दी वो जब स्लाइटिंग में बैठा ना तो फिर मैं उसे भगा दी बच्चे लोग तो छोटा-छोटा कीड़ा देखके ऐसे डरते हैं जैसा लगते कि कोई शेर आ गया है चिल्चित्ट अब मैं आ गई हूं घर जालू देने के लिए तो आज देख सकते हैं कि घर आज गंदा नहीं हुआ ज्यादा बच्चे लोग आज गंदा नहीं किया घर को हमेशे इन लोग तो कुछ नहीं कुछ खाक इन लोग भर में फेकती है क्योंकि मैं माना करते हूं कहीं बाहर मत फे लोग पफेक लोग डिकश देकर साफ कर देती हैं तो आज देखिया गोज्युर्क आज मेरे घर में कौन आने वाले हैं तो मैं बहुत बहुत धर भूश उनसे मिलने के लिए तो आफ़ आज आपने गेस किजिए गए नहीं किये हूं शरर देखिए कर बादी घर रह मरें। मेरी मम्मी आई आई है कि अला सालाम की थी मम्मी को मम्मी जवाब दिये मम्मी मेरे घर में बहुत दिन बाद आई है तो मम्मी ये बिल्डिंग देखका चौक गई है ये फिफ फ्लो तक का ये रेडी हो चुका है तो मम्मी बोली यहां ये तो बहुत अच्छा लग रहा है न्यू बिल्डिंग देखकर तो बहुत सारा बिल्डिंग भी दिखाए देता है तो मम्मी देख के बात करने लेगी तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा मेरी मम्मी मेरे घर आई तो हर किसी को अच्छा लगता है जब किसी के मम्मी पापा जब घर में आते है तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा तो मम्मी को भी बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आकर, घर में तो कोई नहीं है, घर में सिर्फ मम्मी पापा है, पापा निकल गये थे कुछ काम से, मॉर्णिंग में, और सिर्फ मम्मी बोली कि मैं अकेली हूं, तो कहीं से भूर गयाती हूं, तो मम्मी मेरे पास आगे हूं. तो कि अगच देल, जर रघजा हूं, ब यहाँ अगाच चहा हूं, पानी हूं, भूप है, जो तो पानी हो नहीं है, वाच़ दो आखूराए मॉप ऑपानी हों, यह मुटी, जो नहीं को हूं. अच्को दो कि एट विप नोदून पाता है तो उठे चिए नेबू गाच्छ हुम इस्ट प्रवेजेगे जिए जो जो बाया हाई हालका कोरे अच्छ आइस अब रोस्सी बेदे दिये ची ने तो बोलो तरी तक हे वहाल आटा भॉर्भोटी गाच अटा लुवीरा अटा छोटो पाती ने बॉर्धी ने चुलो ना पाती नेबु रेक्ता बीज आचे वीश्ट दीये दे चला मत्थे कही बेरिये चे आर एटा एटा पाती नेबु गाच एटा तोम्हार आचे पोईसाग तेसी बढ़स्और में जाही! आ dicho में, आपने पाने तान ही? नगो कर तेसे में चाहते हुगला Exercise कि तानी नगया चाहा? का मुवळिए ले में हुगला बढ़ा हुगला जो विवारा दाख जेचे दाखों। एक खंते की ब्रीज डाखा जाए। अजुफ गारी जाच्छे न? पर जाद लेंदु हम अब सुदर लागे गारी देखें। अब भी देखतें अम्मी गारी जा रहा है तो हमको इस गुरने का दिल करता है। पाता बट चना नो तुम अपन पाता ने गाचे काँ अपन छिरिया काँ सब खेन इचे एजन्या में एक पुछो एप बदी देचे दम शुतो पूरो वाल काला शुता चे नाजोर लागे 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 करे種ा मा बीटी फिर यहां बात करने लगे खानतों मैं चल़ा दी थी इचान बन रहे हैं किचन में तब मुझने बेद लगी देती तो घोल्लлом में तो पहल दो रैओ यहां किएगा सेब्सक्रालिय। तो मैं तो से खोल दी मा सिर्फ मा नहीं होती है मा के पैर के नीचे जन्नत होती है तो हम लोग सुने ना कि मा के पैर के नीचे जन्नत है तो मा एक बच्चे को बहुत मुश्किल से बहुत तकलिफ से बड़ा करती है जब मैं मा बनी तो मुझे इस जिस से नहीं जवाब दीजिए मा को बहुत प्यार से जवाब दीजिए तो मा क्योंकि मा का दिल के जैसा किसी का दिल नहीं है मैं दुनिया में देखी हूँ दुनिया में सिर्फ मा छोड़के बाकि आप किसी से रिस्ता रखिए तो आपको सब मतलब में रिस्ता रखता है सिर्फ म माही एक है जो बीना मतलब का आपको प्यार करती है और आपसे रिस्टा रखती है तो पुलीज आप लोग कभी भी अपने मा से रिस्टा मत तोड़िए आप लोग आपने मा के संग जूड़ के रहिए मा जब चले जाएगी दुनिया से तब फिर आप सुंसते रह जाएगे कि मैं मा से क्यूं नहीं सही से बात किया हूँ मा से क्यूं नहीं सही से रहा दुनिया में मैं सिर्फ एक चीज देखी जो बिना मतलब का आपको आपकी माही प्यार कर सकती है आप किसी से भी दोस्ती कीजिए जब तक का आप से मतलब है तो आप उसका दोस्ते मतलब नहीं तो आपको वो दोस्त भी नहीं है तो एक माही है जो बिना मतलब से आपको प्यार करती है तो मा को इज़त देना चाहिए मा को प्यार करना चाहिए मा नहीं है तो कुछ नहीं है मेरी मम्मी अचानक से फोन की थी कि पापा नहीं है घर में मैं वहाँ आ रही हूँ तो मैंने बोली ठीक है अपा जाएए मम्मी के लिए मैं बिर्यानी बना देती अचानक से मम्मी आई तो मैं भूना गोस की चिकन का भूनगोस और दाल बना दी और चावल तो यहां हम लोग बहुत इंतिजार किये मेरे हजबिन का जो हम लोग सब एक संग खाएंगे तो उनका काम था तो वो नहीं आ पाए टाइम से तो हम लोग मा बेटी हम लोग बैठके खाना खा लिए अब लोगों भी बिर्यानी का यहां खाएंगे खाना खाने के बाद फ्रेंज अब हम लोग आम खाएंगे तो मेरा और अम्मी का खाना हो चुका है तो हम लोग आम खा रहे हैं अभी आप लोग भी खा लीजिए बहुत मीठाम है बहुत टेस्ट है मा बेटी हम लोग आम खा रहे हैं खाना खानी की टाइम हम लोग बहुत इंतिजार किए तो उनका काम था तो वुट बिएलासे आए एकसर खाना नहींद सब्यूंद खाना लेंहिंद टो अब हम लोग खाना आम खार रहें तो अब मम्मी घर जा रही है नानी तो अभी गली में जाएगो अपर एड दिखाय दे रही है ना एड दो राइट तरफ हूँ हो गई है नानी देखे इचे देखे आप तो फ्रेंड्स मम्मी चली गई है तो अब हम लोग दोनों मा बेटी है घर पे और बड़ी बेटी आएगी सेंटर से तो फिर उसके बाद फिर हम लोग एक संब फिर बैटके हम लोग मा बेटी सामका नास्ता गरेंगे तो आज के लिए ये वीडियो यहें तक है फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में बाई तो आएगी